एवरीवन, पिछले वीडियो में आपने देखा कि कैसे आप Google Classroom में अपनी एक क्लास क्रिएट करते हैं। अब इस वीडियो में आप देखेंगे कि कैसे एक टीचर अपने बच्चों को असाइनमेंट या स्टडी मटेरियल अपने बच्चों के साथ शेयर कर सकता है। आइए सबसे पहले देखते हैं। यहाँ पर आप तीन हॉरिजॉन्टल लाइन देख रहे होंगे, आप इस पर क्लिक करिए। यहाँ से आप क्लासेस पे जाइए। आप देखेंगे कि करंटली आपके पास दो क्लासेस हैं और इस क्लास में एक स्टूडेंट ऐड है और इस क्लास में अभी हमने 0 स्टूडेंट ऐड किए हुए हैं। तो आप इस क्लास को ओपन करिए। असाइनमेंट स्टडी मटेरियल शेयर करने के लिए ऊपर आपको ये क्लास वर्क टैब दिया हुआ है, आप इस टैब को ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको क्रिएट का बटन दिखाई देगा, आप इस बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद सबसे पहले आप एक नया टॉपिक क्रिएट करिए। यहाँ पर आप एक नया टॉपिक क्रिएट करेंगे। सपोज़ किसी चैप्टर का नाम, अपने टॉपिक को ऐड कर दिया। उसके बाद इस टॉपिक के अंदर अगर आपको कोई भी असाइनमेंट या कोई भी क्वेश्चन या कोई भी स्टडी मटेरियल देना है तो आप इस क्रिएट में जाके यहाँ से स्टडी मटेरियल शेयर कर सकते हैं। आप स्टडी मटेरियल का टाइटल यहाँ से टाइटल रखिए। उसके बाद अगर आपका स्टडी मटेरियल आपके गूगल ड्राइव में सेव है तो यहाँ से आप अटैच कर सकते हैं। अगर आपका स्टडी मटेरियल कोई यूट्यूब वीडियो का लिंक है तो आप उसको भी अटैच कर सकते हैं। कोई फाइल अगर आपके डेस्कटॉप में पड़ी हुई है तो उसको भी अटैच कर सकते हैं, या किसी यूट्यूब वीडियो को भी इसको इस पर अटैच कर सकते हैं। अगर आप कोई फॉर्म या शीट या डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं, बना के यहाँ से शेयर करना चाहते हैं, तो आपको ये फैसिलिटीज़ भी मिलती है यहाँ पे। इसके बाद राइट साइड में आपको ये पैनल दिखाई दे रहा है। इस पैनल में आपको ये मटेरियल कितने लोगों के साथ शेयर करना है, यहाँ से आप क्लास चूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आप किस स्टूडेंट के साथ शेयर करना चाहते हैं वो चूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आपका ये असाइनमेंट किस टॉपिक से रिलेटेड है उस टॉपिक को चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इस पोस्ट में जाके आप असाइनमेंट को पोस्ट कर सकते हैं, या आप इस असाइनमेंट को शेड्यूल भी कर सकते हैं ताकि आप बाद में इस असाइनमेंट को पोस्ट करें, या आप ड्राफ्ट बना के भी इसको रख सकते हैं। ये देखिए, मैंने असाइनमेंट को पोस्ट कर दिया। मैंने इसमें एक स्टूडेंट का लॉगिन भी खोला हुआ है। मैं दिखाता हूँ आपको ये स्टूडेंट को कैसे दिखाई देगा। ये देखिए, मैंने एक स्टूडेंट का लॉगिन खोला हुआ है। स्टूडेंट अपनी क्लास वर्क में जाके, ये क्लास वर्क पे जाके यहाँ पर देख सकते हैं कि एक पीपीटी शेयर की हुई है। अब देखिए, अब आप अगर कोई क्वेश्चन अगर अपने स्टूडेंट से पूछना चाहते हैं तो यहाँ से आप ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यहाँ से आप कोई भी क्वेश्चन अगर स्टूडेंट से पूछना चाहें, सपोज आप अटेंडेंस के लिए पूछना चाहें, अटेंडेंस के लिए पूछ सकते हैं। और आप अटेंडेंस का टाइप मल्टीपल चॉइस भी रख सकते हैं या शॉर्ट आंसर, किस तरह का आपको उस क्वेश्चन का आंसर बच्चों से पूछना है वो टाइप आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक ऑप्शन दिया प्रेजेंट। आप ये देखिए यहाँ पर एक टैब दिया हुआ है, ये पैनल है, ये आपको 12th के सारे बच्चों से पूछना है, इसका कोई मार्क्स अलॉटेड नहीं करना है आपको। और इस अटेंडेंस को फिल करने की लास्ट डेट यहाँ से चूज़ कर सकते हैं इसको, और यहाँ से आप टाइम भी चूज़ कर सकते हैं कि कब तक ये अटेंडेंस कितने बजे तक आप बच्चों को फिल करनी है। और यहाँ से आप करंट टॉपिक भी चूज़ कर सकते हैं और इस क्वेश्चन को आप आस्क में क्लिक करके बच्चों से पूछ सकते हैं। ये देखिए स्टूडेंट के लॉगिन पे ये आपने यहाँ से पोस्ट किया, स्टूडेंट के लॉगिन पर आप देख सकते हैं, ये मैंने स्टूडेंट का लॉगिन खोला हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन उनसे पूछा हुआ है, आप अटेंडेंस ऑफ 1/7/2020, यहाँ से आप इसको क्लिक करेंगे और आपने व्यू डिटेल में क्लिक किया, ये देखिए your answer, अगर आप प्रेजेंट हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे और टर्न इन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप टर्न इन पर क्लिक करेंगे ये क्वेश्चन का आंसर आपका सबमिट होकर टीचर्स के पास चले जाएगा। और यहाँ से आप टीचर्स को कोई प्राइवेट कमेंट भी दे सकते हैं और यहाँ से आप टीचर्स को एक ग्रुप कमेंट दे सकते हैं जो कि पूरी क्लास को दिखाई देगा। तो टीचर्स, अब ये टीचर्स का लॉगिन है, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी करंटली एक स्टूडेंट ने अटेंडेंस को फिल कर दिया है, ये टर्न इन दिखा रहा है। अगर ये क्वेश्चन जब आपने असाइन किया था तो यहाँ पर इसकी वैल्यू 1 थी। ये असाइंड का मतलब होता है कि कितने बच्चों को आपने क्वेश्चन पूछा है, और इस टर्न इन का मतलब होता है कितने बच्चों ने इसको रिटर्न कर दिया है। तो ये तो था आप कैसे क्वेश्चन पूछेंगे। और थर्ड आपका है असाइनमेंट। इस असाइनमेंट में आप एग्जैक्टली स्टडी मटेरियल की तरह ही असाइनमेंट बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं या कोई पेपर बना सकते हैं और उस असाइनमेंट के मार्क्स भी अलॉट कर सकते हैं। इसकी वर्किंग पूरी तरह से स्टडी मटेरियल और उसकी तरह ही सेम और क्वेश्चंस की तरह ही सेम है। तो ये था टीचर्स का टैब, क्लास वर्क टैब, कि टीचर्स को अपने लॉगिन से कैसे क्वेश्चंस, स्टडी मटेरियल और असाइनमेंट अलॉट करने हैं। और ये है बच्चे का लॉगिन, इसको अपनी क्लास में उसको कैसे ये है बच्चे का लॉगिन। ये क्लास वर्क में देखिए कि टीचर्स ने इस टॉपिक के अंदर उसको क्या क्या अलॉट किया हुआ है। ये था आपका आज का वीडियो जिसमें हमने बताया कि कैसे असाइनमेंट सबमिट करें, कैसे क्वेश्चन मटेरियल या असाइनमेंट को टीचर सबमिट कर सकते हैं और कैसे बच्चे उसको रिटर्न कर सकते हैं। आपको अगर वीडियो यूज़फुल लगा तो चैनल को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए।